Sura mere majjapamma daṭṭhāna veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Buddhaṃ.
दिन है वो है प्रोफेसर्स का और डॉक्टर्स का, यानी कि बुद्धिजीवियों का, जिनको हम ये कहते हैं और मानते हैं कि प्रोफेसर और डॉक्टर बुद्धिजीवी लोग हैं। इसका मतलब ये नहीं है कि बाकी लोग बुद्धिजीवी नहीं हैं, उनकी भी बुद्धि जीवित है। और ऐसा भी ज़रूरी नहीं है कि अगर किसी को सरकार ने या किसी यूनिवर्सिटी ने कोई कागज़ का टुकड़ा दे दिया है तो वो सच में ही उसकी बुद्धि जीवित हो जाए। तो दोनों ही बातें संभव होती हैं। लखनऊ की जो संगति है उसमें अधिकतर प्रोफेशनल्स लोग आएंगे और प्रोफेशनल्स लोगों को ही प्रोफेसर बोलते हैं। हमारा शब्द तो है नहीं, हमारा शब्द नहीं है, बाहर का है। तो वहाँ डॉक्टर्स, इंजीनियर्स, वकील और भी जो प्रोफेशन के लोग हैं, एक्सपर्ट लोग हैं, वो सब आएंगे। पर एक बात कॉमन होगी उसमें कि वो सारे के सारे सामाजिक बात करने आएंगे। वो सारे के सारे अपनी सुरक्षा, अपनी तरक्की यानी अपना विकास और अपने सुख की बात करने के लिए वहाँ इकट्ठे होंगे। ये प्रोफेशनल लोग वहाँ पर आपको मेडिकल साइंस नहीं पढ़ाएंगे, कोई वहाँ एडवोकेसी नहीं पढ़ाएगा, कोई वहाँ पे आके एजुकेशन के बारे में नहीं बताएगा। वो सारे के सारे लोग एक ही समस्या पर चर्चा करेंगे। इसलिए जो समस्या सबसे गंभीर है और जिसका आपातकाल है उसी के बारे में हम सब इकट्ठा होंगे। छः सौ रुपये वहाँ हॉल का खर्चा और खाने का खर्चा, जिसमें नाश्ता और खाना है। ये आशियाना के जो चैम्सफोर्ड क्लब है आशियाना में, लखनऊ के सेंटर में, वहाँ पड़ता है। ग्यारह जून को सुबह नाश्ता होगा और नाश्ते के तुरंत बाद हम बैठेंगे। फुल डे वहाँ पर जुड़ने और जोड़ने के बारे में चर्चा होगी, बातचीत होगी, समस्याएं होंगी। लोगों ने जो अब तक सीखा है, जाना है संगठनों के बारे में, वो वो बताएंगे और जो इधर के संघ के बारे में लोग जानते हैं, संघ के बारे में बताएंगे। आपस में चर्चा होगी। कुछ लोग कहेंगे कि संघ अच्छा है और कुछ लोग कहेंगे कि संगठन अच्छा है, कुछ लोग कहेंगे दोनों बेकार हैं, कुछ लोग कहेंगे दोनों अच्छे हैं। चार प्रकार के वहाँ व्यूज़ आएंगे। उन व्यूज़ में हमें सबसे बेहतर जो व्यूज़ है संघ का, वो हमें देना है और फिर एक बार सर्टिफाइड कराना है कि संघ का जो विचार है, संघ का जो व्यूज़ है, संघ का जो तरीका है, वो दुनिया का सबसे बेहतर तरीका है। वो इसलिए हमें सर्टिफाइड कराना है क्योंकि वास्तव में संघ का जो नियम है, संघ का जो स्ट्रक्चर है, संघ का जो तरीका है और सांघिक जो लोगों की सुरक्षा के लिए, लोगों के विकास के लिए और लोगों के सुख के लिए जो तरीका है वो अनबीटेबल है। अनबीटेबल का मतलब है कि उसको कोई पीट नहीं सकता, उसको कोई हरा नहीं सकता, ना वो कभी हारा है और ना, ना कभी, ना कभी वो पिटा है। अनबीटेबल है।
अजय है। इस सर्टिफाइड इसलिए कराएंगे क्योंकि बुद्धिजीवियों ने जो अब तक पढ़ा है और जो जाना है उसको बोलते हैं लकीर की फकीरी। लकीर की फकीरी क्या होती है? वैसे तो हम जो लकीर बोलते हैं, लकीर माने होता है लाइन, रेखा, और लकीर की फकीरी का मतलब होता है कि बार-बार लकीर के ऊपर ही बात करना और उसी लकीर पर टिके रहना। और अगर पत्थर की लकीर ही हो जाए, पत्थर की लकीर हो जाए तो और भी मुश्किल काम है उसको मिटाना, वो तो मिटेगी नहीं। रेत की लकीर हो तो मिट भी जाए। तो लकीर की फकीरी जो होती है उससे जूझना हमारे लिए सबसे ज़्यादा मुसीबत का समय, मुसीबत का काम हो गया है और हमारी सारी एनर्जी उसी में जा रही है। ये लकीर जो लोग खींच जाते हैं और उस पर चलते रहते हैं और उसको सोचते नहीं है कि ये लकीर किसने खींची, क्यों खींची, कैसे खींची, वो परंपरा बन जाती है, वो रूढ़ी बन जाती है, वो आडंबर बन जाती है और वो गले की फांसी बन जाती है, गले की रस्सी बन जाती है। जितने भी हमारे बुद्धिजीवी हैं, वो बुद्धिजीवी जितने भी खासतौर से जो एजुकेशन में आते हैं, उनकी कई सारे स्टेज हैं। पहली स्टेज उनको बोलते हैं रीडर। रीडर का मतलब सिर्फ पढ़ने वाला। रीडर माने अंग्रेजी में रीडर शब्द होता है, हिंदी में होता है पढ़ैया, जो पढ़ता है, यानी कि वो किताब लेकर पढ़ेगा। किसी की कोई बात लिखी हुई किताब में जैसा सिलेबस उसको पकड़ा दिया यूनिवर्सिटी ने, कॉलेज ने, जो एकेडमिक उसकी एजेंसी है उसने, जो भी बोर्ड है उसने, तो वही पढ़ेगा, उसको रीडर बोलते हैं। दूसरी जो आगे के, उससे आगे का स्टेप आता है उसको बोलते हैं लेक्चरर, यानी कि वो पढ़ने से आगे की बात भी करेगा, यानी कि लेक्चर देगा, बोलेगा और वो बोलता है और बताता है। तीसरी जो स्टेज आती है वो आती है फिलोसफर की, यानी जिसने फिलोसफी पे काम किया हो तो वो दार्शनिक हो जाता है। वो जो पढ़ता है और जो बताता है उससे आगे वो अपना भी जोड़ के बता सकता है, जो उसने चिंतन किया है, जो मनन किया है उसको भी वो बता सकता है, वो दार्शनिक हो जाता है, फिलोसफर हो जाता है। पर एक इससे भी बड़ा होता है, उसको बोलते हैं रिसर्चर, यानी खोज करता, जो खोज करता है और जो अनुभव पे उतरता है और जो देखता है और जो जानता है और जो आप बीती सुनता है, आप बीती कहता है, बताता है अनुभव पे, वो रिसर्चर होता है। रिसर्चर से आगे कोई चीज़ नहीं होती, क्योंकि रिसर्च हमेशा चलती रहती है, खोज हमेशा चलती रहती है, खोज का एंड नहीं है। इसलिए यहाँ जो हम जिसको बुद्धिजीवी बोलते हैं, हर एक व्यक्ति अपने आप को बुद्धिजीवी कहता है, पर बुद्धिजीवी सही मायने में बुद्ध की तरह होता है। बुद्ध की तरह इसलिए होता है क्योंकि वो रीडर भी हैं, वो टीचर भी हैं, वो प्रीचर भी हैं, वो लेक्चरर भी हैं, वो फिलोसफर भी हैं और वो रिसर्चर भी हैं और वो कॉमन मैन भी हैं। ये जो सबसे लास्ट में जो कॉमन मैन आम आदमी वाली बात है, ये बुद्धिजीवियों से गायब हो जाती है, क्योंकि बुद्धिजीवी बनने के बाद में स्टेटस में चले जाते हैं और ये स्टेटस में खुद नहीं जाते, स्टेटस में उनको भेजा जाता है। उनको बार बार कहा जाता है, अरे आप तो डॉक्टरेट किए हुए हैं, आप तो फिलोसफर हैं, आप तो प्रोफेसर हैं, आप तो एसोसिएट प्रोफेसर हैं, आप तो असिस्टेंट प्रोफेसर हैं, आप तो इतने बड़े हेड हैं, इतने बड़े डीन हैं, ये बाकी लोग तो सब क्या जाने आपके मुकाबले में, ये कुछ नहीं जानते हैं, आपका ज्ञान भला क्या ज्ञान। और ऐसा कहने के लिए वो आम आदमी का जो उसका सबसे बड़ा स्टेटस होता है वो उसको खो जाता है या उसको हटा हटा दिया जाता है। ये हम नहीं करते, बेसिकली ये हमारे जो लोग हैं वो नहीं करते। हमारे लोग तो आम आदमी की तरह ही ट्रीट करना चाहते हैं, अपनी भाषा में बात करना चाहते हैं, सरल भाषा में बात करना चाहते हैं, बुद्ध की तरह जो आम भाषा है उसी में बात करना चाहते हैं। पर जो दूसरे पक्ष वाले लोग हैं जो उनको डिग्रियां देते हैं, क्योंकि भारत में जो डॉक्टरेट और जो प्रोफेसर और जो रीडर और जो ये जो डिग्रियां जो मिलती हैं एम फिल की, एम ए की या पी पी एच डी की, ये सारी की सारी डिग्रियां अंग्रेजी डिग्रियां हैं। और ये जो आजकल यूनिवर्सिटीज़ में मिलती हैं, ये यूनिवर्सिटीज़ हमारे हाथ में नहीं है, ये डिग्रियों देने का सिस्टम भी हमारे हाथ में नहीं है। ये डिग्रियों देने का जो सिस्टम है ये किसी और के हाथ में है, पर्चा कोई और देता है, हमें उसकी खुशामद करनी पड़ती है, दरामद करनी पड़ती है। मुझे याद है कि जो अभी बीपी ashok जी हैं, जो इधर लखनऊ के अंदर हैं, उन्होंने पीएचडी की, तो वो अपना वाक्य बता रहे थे कि जब पीएचडी के लिए वो वाइवा के लिए बैठे तो सुबह से लेकर शाम तक इंतजार कराया। कह रहे थे गुस्सा तो बहुत आया, पर क्या करूँ, डिग्री लेनी थी, पीएचडी की डिग्री लेनी थी, इसलिए मैं सुबह से लेकर शाम तक बैठा रहा। मना तो नहीं कर सकते थे क्योंकि वो पुलिस में है, चार काम पड़ते हैं पुलिस से, पर उनको भी ये एहसास करा दिया कि हम जो पर्चा देते हैं, पर्चे के साथ साथ में बहुत सारी चीज़ें हम और भी दे देते हैं जिसको बेइज्जती बोलते हैं। तो बड़ी बेइज्जती होती है। मैंने ऐसे भी किस्से सुने हैं कि जो गाइड हैं वो सब्जियां तक मंगाते हैं और अपने बच्चों की मालिश तक भी करवाते हैं। हो सकता है कोई बच्चों का कोई छोटा मोटा काम वैसा भी करवा लेते हों। तो ये कागज़ का जो टुकड़ा मिलता है, ये बुद्धिजीवी की पहचान हमारे लिए रियल नहीं है। नौकरी पाने के लिए तो हो सकती है। इसका एक उदाहरण और भी है कि हमने पार्क इन होटल के अंदर लगभग ढाई सौ प्रोफेसर्स और जिसमें जे एन यू, दिल्ली यूनिवर्सिटी सबके साथ में एक मीटिंग की थी। उस मीटिंग में मैंने उनसे पूछा कि आप ये बताओ कि जब इतने सारे प्रोफेसर हैं, इतने सारे टीचर हैं, इतने सारे बुद्धिजीवी हैं, तो हम परेशान क्यों हैं, मात क्यों खा रहे हैं। वहाँ बड़ी अच्छी अच्छी बातें हो रही थी, क्योंकि कॉमन बातें हो रही थी, कॉमन मैन की तरह बात हो रही थी। उन्होंने बताया कि अधिकतर जो बुद्धिजीवी जिनको हम कहते हैं, डॉक्टर और प्रोफेसर हैं, उनको सैलरी बहुत बढ़िया मिलती है, फिर उनको एक स्टेटस का सपना मिल जाता है। शुरू में तो वो एड़ियाँ रगड़ते हैं क्योंकि कुछ नहीं मिलता शुरू में, तो जब वो पीएचडी वगैरह करके आते हैं, डॉक्टरेट करके आते हैं, पर जैसे ही उनको नौकरी मिल जाती है वैसे ही अच्छा पैसा मिलता है, स्टेटस मिलता है और काम कुछ ज़्यादा होता नहीं, तो उनमें स्टेटस की बनावट आ जाती है। फिर वो रोटी राम हो जाते हैं, सिर्फ वो बातें करेंगे और रोटी खाएंगे, पर वो कॉमन मैन बुद्ध की तरह नहीं बन पाते, वो कॉमन मैन साहब Kanshiram की तरह नहीं बन पाते, फिर वो कॉमन मैन कबीर की तरह नहीं बन पाते। और अगर कॉमन मैन नहीं बनते तो कॉमन मैन में जाएंगे नहीं और कॉमन मैन का फ़ायदा करेंगे नहीं। तो बुद्धिजीवी जिनको हम कहते हैं उनको हमें दुरुस्त कर लेना चाहिए कि कौन सा बुद्धिजीवी है, कौन सा नहीं है। कोई आदमी अगर स्टेटस को साथ लेके चले और मरते दम तक अपने स्टेटस को साथ लेके चले तो वो स्टेटस जीवी है, बुद्धिजीवी नहीं है। बुद्धिजीवी स्टेटस कभी नहीं रखता। जैसे जैसे स्टेटस बड़ा होता जाता है वो और नम्र होता जाता है और भी नीचे होता जाता है और वो समाज में और ज़्यादा नीचे जाके लोगों की सहायता करता है। इसलिए दिन हमारा बुद्धिजीवी का है, पर हम बुद्धिजीवी की जगह स्टेटस जीवी हो गए हैं, उससे हमें दिक्कत होती है। पर घबराने की बात नहीं है। घबराने की बात इसलिए नहीं है क्योंकि समण संघ उनको प्रोफेसर मानता है, समण संघ उनको डॉक्टर मानता है, समण संघ उनको बुद्धिजीवी मानता है जो लगातार यहाँ सीख रहे हैं, जो लगातार व्यवहार को सीखते हैं, जो लगातार अपने मोहल्ले में सीखते हैं, जो लगातार दुनिया से सीखते हैं, जो लगातार दुनिया को सुन रहे हैं और देख रहे हैं, और फिर वो रीडिंग कर रहे हैं, पढ़ भी रहे हैं, और फिर वो लेक्चर भी दे रहे हैं, वो पढ़ा भी रहे हैं, यानी लेक्चरर भी हो गए, वो रीडर भी हो गए, और उसके बाद फिर उस पर विश्लेषण भी कर रहे हैं और यहाँ आके वो अपना concept भी बाकायदा बताते हैं, और उसके बाद वो लगातार लगातार फिलॉसफी भी कर रहे हैं, क्योंकि वो जितनी भी दार्शनिक मान्यता है जो उन्होंने सोची है, जितना भी उनका ज्ञान है, उसके हिसाब से वो यहाँ सवालों के जवाब भी देते हैं और रिसर्च भी कर रहे हैं, देख भी रहे हैं कि आखिर हम पास क्यों नहीं होते, फेल क्यों नहीं होते। तो हमें कागज़ के टुकड़े की आवश्यकता नहीं है किसी यूनिवर्सिटी से, किसी गवर्नमेंट से, किसी आदमी से, किसी वमन यूनिवर्सिटी से, किसी वमन गाइड से या किसी वमन सिस्टम से, क्योंकि हमको नौकरी नहीं करनी है, हमको वहाँ जाके नौकरी के लिए अप्लाई नहीं करना। जिनको अप्लाई करना है वो तो जाए वहाँ, उनको जाना चाहिए। पर जो सामाजिक काम करते हैं वो बनियान के अंदर हों या कुर्ते के अंदर हों या बाल उनके कटे हों या ना कटे हों या नहाए हों या ना ना नहाए हों, उनका सोच, उनका तरीका, उनकी पहचान, उनकी बातचीत, उनका चिंतन, उनकी फिलॉसफी, उनका रिसर्च, वो सब बताती है कि वो बुद्धिजीवी किस लेवल के हैं, कहाँ के हैं, कैसे हैं। चाहे भले ही वो नहाए या ना नहाए, उससे फ़र्क नहीं पड़ता, चाहे भले ही उनके पास में खाने के लिए रोटी हो या ना हो, पर वो समाज के सबसे बड़े फिलोसफर, सबसे बड़े बुद्धिजीवी, सबसे बड़े डॉक्टर, सबसे बड़े प्रोफेसर हैं। उनका प्रोफेशन है समाज को पढ़ाना, समाज को जगाना और समाज के साथ में दिन रात दिन रात लगना। ऐसे जितने भी प्रोफेसर और जितने भी डॉक्टर हैं जो सामाजिक हैं, जो समाज का काम कर रहे हैं, उनकी समण संघ को तलाश है, बहुत ज़्यादा तलाश है। हम यूनिवर्सिटियों में नहीं खाक छान रहे हैं, क्योंकि यूनिवर्सिटियों में गिने चुने लोग हैं जो समझते हैं और कॉमन मैन बन के आते हैं, उनके भी अपने इश्यूज़ हैं। यहाँ कई प्रोफेसर आए, कुछ टिक गए, कुछ चले गए। जो टिक गए वो वो जानते हैं कि वो कॉमन मैन हैं, वो अच्छे हैं, वो दोनों ड्यूटी निभा रहे हैं, वो अपनी रोजी रोटी का भी काम कर रहे हैं और वो समाज के अंदर भी प्रोफेसर और डॉक्टर का काम कर रहे हैं। पर जो स्टेटस में आए चले गए वो हमारे किस काम के हैं? बेकार तो नहीं है, पर किसी काम के हैं भी नहीं, बेकार भी नहीं है और किसी काम के नहीं है। मतलब यह है कि समर तो हैं ही, भले ही वो एक्टिव नहीं है। जब कभी इसका दायरा बड़ा होगा, समण संघ का, इसकी संख्या धीरे धीरे बढ़ेगी, इसके अंदर साधारण लोग जो बुद्धिजीवी होंगे उनकी संख्या बढ़ेगी, अच्छी अच्छी फिलोसफियाँ निकलेंगी, अच्छी अच्छी किताबें यहाँ से निकलेंगी, अच्छे अच्छे लेक्चर यहाँ से होंगे, अच्छी अच्छी बातें होंगी, बुद्ध की तरह, कबीर की तरह, तो वो लोग भी आएंगे। क्योंकि रिसर्च किस पे करते हैं? डॉक्टर Ambedkar पर। रिसर्च किस पे करते हैं? कबीर पे। रिसर्च किस पे करते हैं? रविदास पे। रिसर्च किस किस पे करते हैं? Kanshiram पे। तो इन बड़े बड़े डॉक्टरों पे वो छोटे छोटे डॉक्टर रिसर्च करके अपनी रोजी रोटी कमाते हैं। अच्छा है, इसमें कोई बुरा भी नहीं है। तो यहाँ जो concept है वो concept देने वाले सारे के सारे प्रोफेसर हैं, सारे के सारे डॉक्टर हैं, सारे के सारे लेक्चरार हैं, सारे के सारे रीडर हैं। कोई अपने आप को किसी भी हद से कम ना माने, क्योंकि बेशक पर्चा नहीं देता समण संघ, पर अगर यहाँ आके कोई सार देता है या कोई concept देता है तो वो किसी डॉक्टरेट से कम भी नहीं है। क्योंकि जो सार देता है, जो यहाँ आता है, जो बात करता है, जो यहाँ सवाल के जवाब देता है, जो यहाँ तीन घंटे ड्यूटी दे देता है, जो यहाँ एंकरिंग करता है, जो यहाँ लगा हुआ है और जो यहाँ सीख रहा है और सिखा रहा है, वो इस यूनिवर्सिटी के सारे के सारे डॉक्टर हैं और प्रोफेसर हैं। पर ये यूनिवर्सिटी कर क्या रही है, इस यू, इस यूनिवर्सिटी में हो क्या रहा है, इसको अगर थोड़ा जान लेंगे तो थोड़ा और आज का जो सब्जेक्ट है वो क्लियर हो जाएगा। हमारी जो मूल एजुकेशन थी, हमारी जो परंपरागत एजुकेशन थी, समणों की एजुकेशन, जिसके अंदर हम सम में रहते थे, यानी समानता से रहते थे, हम जिसके अंदर सम्मेलन किया करते थे, जिसके अंदर हम सारा का सारा समझ यानी मेला लगाया करते थे, जिसके अंदर हम सारे के सारे समाहित थे, जिसके अंदर सार, सारे के सारे हम सामने थे, वो जो सम एजुकेशन थी हमारी, समन सभ्यता थी, समन कल्चर थी, समन हमारा धम्म था, समन हमारा संघ था, जो समन हमारा जितना भी जितना सिस्टम हुआ करता था पूरा पूरा, वो एजुकेशन भूल गए हम लोग। भूल इसलिए गए क्योंकि हमने कुछ ऐसी बीमारियाँ पाल ली जिनकी वजह से ये सारी सारी चीज़ें चली गईं और उन बीमारियों की वजह से हमारा नुकसान हो गया। वो बीमारी साफ़ हैं क्योंकि इस एजुकेशन के पाँच नियम बहुत इंपॉर्टेंट हैं और वो पाँच नियम हैं कि आप चोरी ना करो, आप व्यभिचार ना करो, आप झूठ ना बोलो, आप अननेसेसरी किसी को हत्या ना ना करो, मारो नहीं, आप कोई नशा पता शराब वगैरह ना पियो। ये इस यूनिवर्सिटी के, इस सभ्यता के, इस कल्चर के पाँच प्रमुख नियम थे और इन पाँच प्रमुख नियमों को पूरी दुनिया मानती है और जिन जिन लोगों लोगों ने ये पाँच नियम माने वो आज भी उस एजुकेशन, उस कल्चर में विजयी हैं, अजय हैं वो लोग। पर जिन्होंने ये पाँच नियम नहीं माने उनकी सारी सभ्यता उनके जीते जी ख़त्म हो गई। जीते जी ख़त्म कैसे हो गई? क्योंकि सभ्यता की जितनी भी अच्छाइयाँ थीं, सभ्यता के जितने भी गुण थे, सभ्यता की जितनी भी प्रॉपर्टीज़ थीं, वो सारी की सारी कोई और ले गया और यहाँ जो बचा वो सारा का सारा, जो कहते हैं कि रस निकल गया, थूत बचा, वो सारा का सारा थूत बचा। शराबी कबाबी हमारे लोग बन गए, व्यभिचारी बन गए, निकम्मे बन गए, लाचार बन गए और फिर आपस में झगड़ने लगे। क्योंकि कहते हैं कि टोटे के सौ झगड़े होते हैं। टोटे का मतलब है कि जिसके पास कुछ ना हो उसके पास सौ झगड़े होते हैं। तो यहाँ टोटा हो गया, काम करना बंद हो गया, खाना मिलना बंद हो गया और हमारे सौ झगड़े हो गए और उसी हिसाब से हमारे टुकड़े होते चले गए। इस छोटी सी बात पर सिर्फ पाँच नियम ना मानने के कारण हम लोग पतन में आ गए। कोई ये कहे कि हमें किसी ने मारा है तो ये बात सिद्ध नहीं होती कि हमें किसी ने मारा है। कैसे मारेगा कोई? आज के समय भी जो हमारी संख्या है वो 85 परसेंट है। आज के समय जबकि नीति ये चल रही है कि अगर समण बीमार होता है तो उसको दवाई नहीं मिलनी चाहिए, अस्पताल में उसका बच्चा मर जाए। अगर समण की कोई पत्नी है और उसका कोई बच्चा पैदा होने वाला है और उसके पास कुछ नहीं है तो गारंटी है कि अस्पताल में जाएगी तो उसका बच्चा मरा हुआ आएगा, बहुत कम आएगा, या कमज़ोर पैदा होगा या खाने को नहीं मिलेगा। हमारे लोगों को, समनों को काम नहीं है, काम नहीं है तो उनके शरीर नहीं बढ़ते, उनके दिमाग नहीं बढ़ते, उनको खाना नहीं मिलता तो वो मर जाते हैं बीच में। हमारे जो समन लोग लोग हैं उनकी सेहत प्रॉपर नहीं बनती, क्योंकि जैसे पेड़ को पूरा खाद पानी ना मिले और वो छोटा सा रह जाता है, वैसे ही हमारे समण लोगों को पूरा खाना नहीं मिलता तो वो छोटे से रह जाते हैं और वो जल्दी ही मर भी जाते हैं। तो ये हमारे जितने भी समण लोग हैं उन पर अत्याचार होते हैं, उनको मारा जाता है, उनकी हत्या होती है तो कोई सुनवाई भी नहीं होती, इसलिए हत्या पर हत्या होती रहती है, अत्याचार पर अत्याचार होते रहते हैं, ज़मीन पर ज़मीन छिनती रहती हैं, खेत पर खेत छिनते रहते हैं, पैसे का पैसा छिनता रहता है, इज्जत की इज्जत छिनती रहती है और वो डिप्रेशन में आके मारे जाते हैं। और उन लोगों का यानी वमनों का अगर एक आदमी भी कहीं मर जाए और अपने आप भी मर जाए एक्सीडेंट में, जैसा उत्तर प्रदेश के अंदर हुआ कि मरा एक्सीडेंट में, तो भी वो पाँच करोड़ रुपए ले लेते हैं गवर्नमेंट से, तो भी वो एक क्लास बी की नौकरी ले, ले लेते हैं गवर्नमेंट से। यानी उनका सिद्धांत है कि उनका वमन कोई मरना नहीं चाहिए, अगर कोई मरे तो पूरा बवाल मचाना है, जो मारे उसको हत्या, हत्या में दंड में आरोपित करना है, पर समणों का अगर मर जाए तो उसका संज्ञान भी नहीं होने देना है, उसकी रिपोर्ट भी नहीं आने देनी है, उसका कोई आंकड़ा भी नहीं आने देना है, उसका कोई जिक्र भी नहीं आने देना है, और मन में ये बात ड-, डाल देनी है कि समण तो मरते रहते हैं। इतने समण मारे गए, कोविड के अंदर 60-70 लाख लोग मारे गए, जो बीबीसी की रिपोर्ट है, फिर भी हमारी संख्या 85% आज है 2023 में। तो आप ये सोचो कि उस समय बुद्ध से पहले हमारी संख्या कितनी परसेंट होगी? हमारी संख्या 99% होगी, बल्कि 99% से भी ज़्यादा होगी। क्यों होगी? क्योंकि हम मरते चले आ रहे हैं तो 85% है, अगर हम बचते हुए आते तो 99.9 होते। क्योंकि जब यहाँ वमन आए होंगे, वही वमन आए होंगे, बाहर से लोग आए होंगे, तो कितने आए होंगे? मुट्ठी भर लोग आए होंगे, और मुट्ठी भर की क्या परसेंटेज इतने, इतने, इतने बड़े देश में। पर उनकी पॉलिसी थी कि उनका आदमी मरना नहीं चाहिए, और हमारी पॉलिसी उन्होंने हमारे दिमाग में ऐसी डाली कि हमारा मर जाए। आज भी हमारा मर जाता है तो हम पलट के भी नहीं देखते कि कहाँ मरा, कैसे मरा, क्या हुआ, क्या नहीं हुआ। इसलिए ये जो सारा का सारा सिस्टम जो चल रहा है उसके हिसाब से अगर कोई ये कहता है कि हमें मारा गया तो ये झूठ है, क्योंकि 99 लोगों को एक आदमी कैसे मार सकता है? इतने बड़े, इतने सारे लो-, लोगों को कोई हथियार लेके कैसे मार सकता है? और अगर मारता ही होता तो अब तक सारे मर जाते, तो मरे नहीं सारे। इसलिए ये स्टेटमेंट पूरी तरह से गलत है कि हमको मारा गया, और ये स्टेटमेंट भी गलत है कि हम पे अत्याचार हुए हैं। अत्याचार कैसे कर देगा जब संख्या बल नहीं है, संख्या में ज़्यादा नहीं है, और हम इतने बड़े शिकारी रहे हैं कि हमने अपने हाथों से शेर मारे जंगल में, अपने हाथों से हाथी हमने अपने का-, काबू में कर लिए, हमने गैंडे मारे, हमने चीते मारे, हमने शियार मारे, हम शिकारी रहे हैं। हम इतने बड़े शिकारी रहे हैं कि हमारे शिकार के जलवे दूर दूर तक रहे। हमारा काम ही शिकार करने का था या खेत में काम करने का था। दो हमारे व्यापार जंगल में थे और एक व्यापार हमारा घर के अंदर होता था। तो इतने बड़े भयंकर शिकारी रहने के उनको कौन मारेगा? तो ये स्टेटमेंट भी गलत है कि मारा है। पुराने समय में सेनाएं नहीं होती थी, चंद्रगुप्त ने सेनाएं बनी, तो कोई कहे कि सेना लेके कोई हम पे चढ़ा, ये भी स्टेटमेंट गलत है कि सेना लेके हमारे ऊपर कोई चढ़ा। कोई कहे किसी ने हमारे व्यापार छीन लिए, रोजगार छीन लिए, तो जब सारा काम करने वाले हम थे और जो बाहर से लोग आए वो कुछ काम ही नहीं करते थे, तो व्यापार कैसे छीन लेंगे? जब वो कोई काम करता ही नहीं था तो कोई अगर टोकरी बनाने का काम है, उसे टोकरी बनानी आती नहीं, तो टोकरी बनाने का काम कैसे छीन लेगा? तो ये स्टेटमेंट भी गलत है कि कोई आपका व्यापार भी किसी ने छीन लिया है। व्यापार भी नहीं छीना है आपका, आपकी ज़मीनें भी नहीं छीनी किसी ने, किसी में हिम्मत नहीं थी जो ज़मीन आपकी छीन सकता हो। तो ये गई कैसे? ये देखो ऐसे जाती हैं जैसे आपको, आप बड़े अच्छे आदमी हो और आपको आपके घर में कोई सुंदर औरत है और सुंदर औरत पे मान लो वमन का मन आ गया, तो आपसे सीधे सीधे सुंदर औरत को नहीं ले जा सकता, क्योंकि अगर वो सुंदर औरत को ले जाएगा तो आप उसका कत्ल कर दोगे। पर आपको मजबूर कर सकता है, आप ऐसी स्थिति में आपको पैदा कर सकता है कि आप खुद अपने हाथों से अपनी औरत को उसके घर दे आओ। कैसे? आपको शराब पिलानी सिखाएगा, आपको बीड़ी सिगरेट पीनी, पीनी सिखाएगा, फिर आपसे व्यभिचार कराएगा, फिर आपको कहीं इधर उधर वैश्यालयों में लेके जाएगा, फिर आपको जुआ सिखाएगा, फिर जुए में आपको हराएगा चालबाजी से, फिर आपकी जितनी ज़मीन जायदाद है जुए में हार के ले लेगा, फिर शराब में पिला के आपको आदी कर देगा। तो मन से तोड़ देगा, शरीर से तोड़ देगा, आपको इज्जत से तोड़ देगा, मनोबल ख़त्म कर दिया, शरीर का बल ख़त्म कर दिया, पैसे का बल ख़त्म कर दिया, और आपको मजबूर करेगा और फिर जुए में दाब लगाएगा और फिर जुए में दाब कहेगा तेरे पास में पैसा नहीं तो कोई बात नहीं, तेरे घर की जो स्त्री है उसे लगा दे, मैं दस हज़ार रुपये दूंगा अगर हार गया तो, और जीत गया तो स्त्री एक महीने के लिए मेरे पास रहेगी। शराब के नशे में आदमी अपनी स्त्री भी लगा देता है। पुरानी जो कपोल कहानियाँ हैं उनके अंदर ऐसे उदाहरण मिलते हैं। तो आदमी यहाँ तक भी जा सकता है। ये सिर्फ इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ क्योंकि जनसंख्या बल को कोई आदमी ज़बरदस्ती अपने कब्जे में नहीं कर सकता। कोई ज़बरदस्ती आपके टुकड़े करने नहीं आया, कोई आपके 6743 टुकड़े करने की हिम्मत नहीं रख सकता था। ये दिमाग से निकाल देना चाहिए जितने भी लोग हैं कि कोई बाहर से आए और उन्होंने हमको भाले मारे और बल्लम मारे और उसके बाद ऐसे किया। कोई भाले बल्लम नहीं मारे। अगर भाले बल्लम मारे होते तो सारे मर गए होते, कोई जिंदा नहीं होता, क्योंकि वो छोड़ेंगे क्यों? अगर वो भाले बल्लम मारने से हमको मार सकते होते तो आज तक सारे मार दिए होते, फिर हमको जिंदा ही क्यों रखा, क्यों जिंदा रखते वो? ये बातें इसलिए इंपॉर्टेंट हैं क्योंकि अपने दिमाग से ये बात निकाल देनी चाहिए कि पतन का कारण अल्पसंख्यक लोग नहीं हैं, पतन का कारण हमने जो व्यभिचार पैदा किया उससे हम कमज़ोर पड़े हैं, उससे हम मरे हैं। इसलिए बुद्ध जैसा जो साइंटिस्ट है, बुद्ध जैसा जो बुद्धिजीवी है, बुद्ध जैसा जो ज्ञानी है, बुद्ध जैसा जो महापंडित है, बुद्ध जैसा जो उस्ताद है, बुद्ध जैसा जो गुरु है, बुद्ध जैसा जो व्यक्ति है, क्या कहते हैं, क्या सिखाते हैं? वो कहते हैं कि ये पांच जो सील हैं ये पूरे भारत के लिए हैं, पूरी दुनिया के लिए हैं, ये हर एक आदमी के लिए हैं पांच सील। अगर इन पांच सीलों पे चलोगे तो सारी चीज़ें आपकी अच्छी वाली आ जाएंगी और मुसीबत वाली अपने आप भाग जाएंगी। और हुआ भी वैसा ही। बुद्ध ने कोई हथियार लेना नहीं सिखाया, हथियार तो दिया पर भिक्षुओं को दिया अपनी सुरक्षा के लिए, पर आम पब्लिक को ये नहीं कहा कि आप हथियार उठाओ, तलवार उठाओ, मार दो इनको, कत्ल कर दो इनको। या बुद्ध ने कोई बहुत बड़े बड़े जलसे भी नहीं किए, कोई सम्मेलन नहीं बुलाए जहां उन्होंने लेक्चर दिया हो, कोई जोशीला भाषण दिया हो कि तुम ऐसा करो या वैसा करो। बुद्ध ने कहीं कोई पैसा भी खर्च नहीं किया कि पैसे के दम पे ये कहा हो कि मैं यहाँ इतना बुला लूँगा, इतना करूँगे। बुद्ध ने कहीं कोई राजाओं की सभा भी नहीं लगाई कि राजाओं को कहा हो कि इनको कुछ मदद कर दो या इनकी कुछ मदद कर दो। बुद्ध ने तो मूलभूत जो लड़ाई का जो जड़ थी वो जड़ ही काट दी, और वो जड़ थी कि अपनी कमजोरी को ख़त्म करो तो ताकत आपके अंदर है।
तो वो जो पांच सील थे, जैसे जैसे वो लोग अडॉप्ट करते चले गए, पुराना रुतबा फिर आता चला गया, फिर वो जीत गए और फिर वो जीतते जीतते ऐसे जीते कि वो चौदह सौ पंद्रह साल तक वो काम चला और फिर दोबारा से वही व्यसन आ गया। आज के समय हमारे जो मोहल्ले हैं और जो हमारे घर हैं, उनके अंदर वही व्यभिचार हैं जो उस समय बुद्ध ने दूर किए थे। कोई नया व्यभिचार नहीं है और व्यभिचार यही घूम फिर के आते रहते हैं, यही दूर करते हैं। बाबा साहब ने फिर फिर सारे व्यभिचार दूर किए, अपनी बाईस प्रतिज्ञा में फिर पंचशील दिया। जितने भी संत थे उनमें से किसी भी संत ने ये नहीं कहा कि शराब पीना। जितने भी संत थे उनमें से किसी संत ने ये नहीं कहा कि मैं शराब पीता हूँ। जितने भी संत थे उन्होंने कभी नहीं कहा कि आप व्यभिचार करना। जितने भी संत थे उनमें से किसी संत ने नहीं कहा कि मैं व्यभिचार करता हूँ। जितने भी संत आए, ना वो चोरी करते थे, ना वो हत्या करते थे, ना वो नशा करते थे, ना वो व्यभिचार करते थे, ना वो झूठ बोलते थे। तो पंचशीली तो मानते थे, वो सारा काम वही तो करते थे, क्योंकि संतों को ये पता है कि जड़ कौन सी और मूल कौन सा है, और ये अनुभव से सब स्वाभाविक ज्ञान से पता चल जाता है। हर एक व्यक्ति को पता है ये बात कि अगर मैं ये काम करूंगा तो कोई मेरी को हानि नहीं पहुंचा सकता। सच्चे आदमी से कौन लड़ेगा? जो ईमानदार है, जो व्यसन नहीं करता, आप उसको कैसे ख़त्म कर दोगे? वो तो व्यसन ही नहीं करता। इसलिए जो सारा का सारा सिस्टम हमारा बिगड़ा, वहाँ से बिगड़ा, बाबा साहब ने उसको सुधारा, थोड़े से सुधरे। अब हमारे गांव तक शराब पहुंच गई, अब थैलियाँ गांव तक पहुंच गई हैं, घर घर ऑन डिलीवरी हो रही है, बीड़ी सिगरेट खूब मिल रहे हैं, जुए का शौक चारों तरफ देश और विदेश में पूरा है। ये जो सेंसेक्स है ये भी जुआ है, पूरे दिन इसमें मोबाइल में लगे रहते हैं लोग। ये जो सट्टे बाजार वाला जुआ होता है जिसको सेंसेक्स बोलते हैं, ये सारा का सारा उतार चढ़ाव होते हैं इसमें स्टॉक मार्केट में, ये सब जुआ है, ये ये सारा का सारा चलता रहता है। झूठ हमारे लोग खूब बोलते हैं, मजबूरी पूर, पूरी पूरी है। और व्यभिचार की कितनी फिल्में आ चुकी है पूछो मत। अब तो व्यभिचार भी लीगल हो गया है, यानी व्यभिचार अब इलीगल रहा ही नहीं है। इधर व्यभिचार करो उधर हंस के चल दो, काम खत्म हो गया। तो व्यभिचार हो गया, झूठ बोलने लगे, बच्चों में असर आ गया, तो सारी चीज़ें जा रही हैं तो रुक नहीं सकती। क्यों नहीं रुक सकती? क्योंकि जो उनतीस लाख संगठन बने हमारे, उन उनतीस लाख संगठन में चार लाख संगठन एक्टिवेट हैं। संख्या हमारी नहीं है, संख्या bamcef बोरकर ग्रुप की है। उन्होंने बताया, उनका भाषण भी रिकॉर्ड है और हमने अपने कान से सुना, हम गए थे। तो जो उनतीस लाख संगठन हैं उनमें सारे तरह के संगठन हैं। उसमें धम्म के जो धमधर हैं, धुरंधर हैं, उनके भी संगठन हैं, जिन्होंने अलग अलग मठ बना रखे हैं, अलग अलग आश्रम बना रखे हैं, अलग अलग विहार बना रखे हैं। संतों के सारे चेलों के हैं, संतों चले गए सारे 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 संतों के चेलों ने मठ बना रखे हैं और छोटे छोटे बाबा बहुत सारे आए पड़े हैं। राजनीतिक पार्टियों के बहुत सारे टुकड़े हैं और उन सबके वहाँ पार्टियों के रजिस्ट्रेशन है। लड़कों के दल बल के सेना का हजारों तरह के इसमें संगठन हैं जो बने हुए हैं। आर्थिक संगठन है, सरकारी कर्मचारियों के संगठन है, मोहल्ले की जितनी भी सभाएं उनके संगठन हैं, अलग अलग जितने भी भवन आश्रम संत बने हुए हैं इन बिल्डिंगों के संगठन हैं, ये सारे चिटफंड के संगठन हैं। ये सारे के सारे संगठन जितने भी हैं इनकी संख्या उनतीस लाख है और चार लाख इनमें से एक्टिवेट है। ये हमारे हैं समणों के।
तो ये सारे के सारे जो संगठन हैं, इतने सारे बने, इन, इन्होंने सबने कहा कि हम वेलफेयर का काम करेंगे, हम लोगों के उत्थान का काम करेंगे। लोगों ने कहा अच्छी बात है, करो। इन्होंने उसकी फ़ीस मांगी, लोगों ने फ़ीस दी, चंदा दिया। चंदा और फीस एक ही बात होती है। पैसा मांगा, फीस मांगी कि हम आपका उत्थान करेंगे, बदले में हमको फ़ीस चाहिए। लोगों ने खूब दबा के फ़ीस दी। उन्होंने कहा खाली फ़ीस से का काम नहीं चलता, आपको आना भी पड़ेगा सपोर्ट में। लोग गए भी, झंडे मंडे लेके गए, खूब गए, लोग वहाँ जाके हाजिरी मारी, पर अधिकार तो एक भी नहीं बचा। अखबार अधिकार तो सारे के सारे चले गए। ये क्या बात हुई? ये बात का एनालिसिस करने को कोई तैयार नहीं है कि इतने सारे संगठन होते हुए भी अधिकार क्यों जा रहे हैं। और ये संगठन के मालिकों को सबको पता है कि हम कुछ नहीं कर सकते क्योंकि हम टुकड़ों में टूटे हुए लोग हैं, हम टुकड़ों में टूटे हुए संगठन हैं। पर वो बताते नहीं पब्लिक को, वो कहते नहीं पब्लिक से, क्योंकि जितने भी ये संगठन थे उन संगठनों ने अपनी फीस ली, सारे काम किए, पर अधिकार सारे के सारे चले गए। उसके जो मेन कारण रहे वो ये रहे कि अधिकार जो संगठन के मालिक थे वो किसी को जवाबदेह नहीं है, यानी कि उनकी कोई जवाबदेही नहीं है, वो किसी को जवाब देने के लिए बिल्कुल भी मजबूर नहीं है। एक भी संगठन ऐसा बता दो जो समाज को, आपको या हमको रिपोर्टिंग करता हो, या जिसकी अखबार में रिपोर्ट छपती हो, या जिसकी व्हाट्सएप पर रिपोर्ट आती हो कि उसने पूरे साल में इतना पैसा लिया, इतना चंदा लिया, ये उसने प्रॉमिस किया था, इस पाँच साल के अंदर, एक साल के अंदर इतना प्रॉमिस पूरा कर दिया, इतना प्रॉमिस पूरा नहीं हो पाया, इतना पैसा बचा, इतना पैसा खर्च हुआ और ये हमने ऑडिट करा दिया। एक भी रिपोर्ट आपको नहीं मिलेगी। bamcef की एक धड़े ने पैंतीस करोड़ रुपए इकट्ठे कर रखे हैं। मैंने सुना है ऐसा कि पैंतीस करोड़ इकट्ठे कर रखे हैं, खबर आई व्हाट्सएप के अंदर। भाई क्या करोगे पैंतीस करोड़ का? क्या प्रोजेक्ट है तुम्हारे पास में? ये पैंतीस करोड़ तुमने तुमने इकट्ठे क्यों करे? तुम क्या रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया खोलने जा रहे हो क्या? तुम पब्लिक का पैसा इकट्ठा करते हो तो पब्लिक को बताओगे नहीं कि पैसा किस कारण के लिए इकट्ठा कर रहे हो और वो खर्च क्यों नहीं होता? जब तुम पैसा लेके बैठे हो या घर बसाओगे या अपनी कोठी बनाओगे या अपने बीवी बच्चों का इंतजाम कर रहे हो, कुछ तो बताओ। पैसा लेके बैठ गए और, और पैसे मांग रहे हो, पैसा लेके बैठ गए और पैसे मांग रहे हो, मैं अंबार खड़ा करोगे पैसे का, क्या करोगे? इस कोई जवाब दे देगा या नहीं देगा? तो जवाबदेही नहीं है उनकी, इसलिए वो निरंकुश हैं। इसलिए वो क्या करते हैं कि रोते हैं, चिल्लाते हैं बाबा साहब के जन्मदिन पे, बुद्ध की पूर्ण पूर्णिमा पे, और कोई मुसीबत आ जाए बीच में, कहीं कोई बलात्कार सलात्कार हो जाए, कहीं कोई मर्डर शर्डर हो जाए, कहीं कोई एट्रोसिटीज हो जाए, तो उसको भुनाते हैं खूब, सारे पहुंच जाते हैं, फिर चंदा लेते हैं, प्रदर्शन करेंगे, धरना करेंगे। पर कोई भी व्यक्ति ये नहीं कहता कि पैसे का कर क्या रहे हैं और क्यों कर रहे हैं, क्योंकि जवाब की वो आपने बनाए नहीं संगठन, इसलिए वो जवाब नहीं देंगे। कोई भी संगठन आपसे पूछ के नहीं बना।
एक बीमारी। दूसरी बीमारी उनको पद की और पोस्ट की हो जाती है। एक बार वो पद पोस्ट पर चले जाते हैं तो उनमें स्टेटस आ जाता है और स्टेटस वो छोड़ना नहीं चाहते, क्योंकि पद पोस्ट वाले के बड़े मज़े हैं। पद पोस्ट वाला जब बीच की कुर्सी पर बैठता है तो सारे बाकी जो सामने वाली जनता है वो चमचे बन जाती है उनकी, सब चेले बन जाते हैं। कोई पानी लाता है, कोई कैंपा कोला लाता है, कोई समोसा ला लाता है, कोई खाने को लाता है, कोई हार लेके आता है, कोई टोपा लेके आता है, कोई टोपी लेके आता है, कोई कुछ लेके आता है, कोई उसकी जो जी हजूरी में आता है वो जरा सा इशारा कर दे, उंगली हिला दे, फट दो आदमी भागे चले जाते हैं। हाँ जी सर, जी सर, बताइए बताइए। उसको लगता है बड़ा सम्मान हो रहा है, तो वो उस पोजीशन को नहीं खोलना चाहता। क्यों क्यों छोड़ेगा? क्योंकि लोग उसको सुन रहे हैं, देख रहे हैं, बड़ा उसका तो जी उसका भर रहा है, ऐसी ऐसी स्थिति कहाँ मिलेगी, इतना मान इतना सम्मान, पूरी ज़िंदगी कुत्ता नहीं पूछता और वहाँ मान सम्मान मिल रहा है। तो ये समस्या आती है जिसकी वजह से वो संगठन नहीं सोचता कि क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा है। ये कारण है। फिर उनको एमएलए और एमपी बनने की उम्मीद रहती है कि संगठन होगा तो कहीं ना कहीं संगठन की मार्फत हम एमपी एमएलए बनने का टिकट विकेट ले लेंगे। और इसके अलावा जो सबसे मेन कारण है वो ये है कि जो पैसा इकट्ठा करके ज़मीन जायदाद खरीदते हैं वो किराए पर उठ जाती है। कोई अगर आश्रम बनाया है, कोई मठ बनाया है, कोई डेरा बनाया है, उसमें दुकानें बना दी हैं तो उससे एक आमदनी होती है, वरना वो ज़मीन तो है ही। और वो वहाँ पड़े रहते हैं, पड़े रहते हैं, पड़े रहते हैं, फिर वहाँ वो गतिविधियाँ न्यूट्रल कर देते हैं, जीरो कर देते हैं। यानी कि पहले शुरू में भवन बनाया, उसके बाद में दस पंद्रह साल वहाँ चला, उसके बाद में कुछ लोग मर मरा गए जिन्होंने बनाया था, दो चार लोग रह गए, उनके मरने का इंतजार होता है या उनमें आपस में मालवाड़ी हो जाती है, बांट लेते हैं, और फिर पब्लिक वहाँ से जाना बंद कर दे, कर देती है। अच्छे लोग मायूस हो जाते हैं, ख़राब लोग मर मर मरा जाते हैं, फिर दो चार लोग रह के उसको बेच देते हैं और आपस में पैसा बांट लेते हैं। तो समाज की जितनी प्रॉपर्टी हैं वो लास्ट में किसी ना किसी बमड़ के हाथ में चली जाती हैं और वहाँ जाके वो कैश हो जाती हैं और हमारे आदमी पैसे लेके अपने अपने घर चले जाते हैं। ये कारण है। तो ये सारे कारण वही हैं जो panchseela के अंदर आते हैं, ये सब उनके अंदर समाये हुए हैं। इसलिए पूरी ज़िंदगी आप लगा दो, पूरी ज़िंदगी हम लगा दें, पर संगठन से भला होने वाला नहीं है। और पूरी दुनिया में अगर कोई संगठन भला कर दे तो जो आगे मुंह पे कहना चाहे वो कह सकता है। ये सिद्धांत है, पूरी तरह से व्यवहारिक है कि सत्तर साल के अंदर किसी संगठन ने हमारा भला नहीं किया, पर अपना भला जरूर कर लिया उसने। और जब उनमें झगड़ा होता है पैसे के लेन देन पे, तो वो बहुत समझदार व्यक्ति हैं, वो पब्लिक को नहीं बताते कि झगड़ा क्यों हुआ, क्या कारण हुआ। वो चुपचाप टूट जाते हैं और दो संगठन बना लेते हैं, फिर दो आदमी चंदे लेने आते हैं, फिर दो सेमिनार लगते हैं, फिर दो कार होती हैं, फिर दो हेलीकॉप्टर होते हैं, फिर दो जगह रसीद बुक छपती है, फिर दो जगह भाषण होता है और वही भाषण होता है। और दोनों ही कहते हैं कि सबको इकट्ठा हो जाना चाहिए और खुद टूट के आए हुए होते हैं। अभी bamcef टूटी, जो मेसरा वाला bamcef था वो ग्रुप टूटा, मातंग उसमें से अलग हो गया और मेसराम उसमें से अलग हो गया, दोनों अलग हो गए, पर पब्लिक को दोनों ने स्टेटमेंट नहीं दी कि हम क्यों अलग हुए और क्या कारण था क्या नहीं था। कोई बोलने को तैयार नहीं है, कोई बताने को तैयार नहीं है। और पब्लिक भी इतनी साधु संत है हमारी, तो साधु साधु साधु, बहुत अच्छा, क्या फ़ायदा टूट गए, क्या पूछना, वो भी काम कर रहा है अच्छा, वो भी काम कर रहा है अच्छा। अबे तुम्हारे कच्छे उतार दिए उन्होंने, तुमको समझ में नहीं आती, तुम मरने को तैयार बैठे हो, तुम्हारे कपड़े सब फाड़ के दे गए वो। पैंतीस पैंतीस करोड़ की इकट्ठे करने की आवाज़ें आ रही हैं वहाँ से, हर आदमी वहाँ उनको चेक दे रहा है, चंदा दे रहा है, कभी हिसाब तो पूछ लेते कि टूटते क्यों हो, पर कोई पूछता ही नहीं। अपनी मौत के लिए तैयार हैं, मरने के लिए तैयार हैं, पर प्रश्न पूछने को तैयार नहीं है। शिकायत करने को तैयार हैं कि हम, हमारा क्या हुआ क्या नहीं होगा, पर अपने नेता से एक बार भी उसके सामने अड़ने को तैयार नहीं है। नैनीताल में अड़ा था मैं मेसराम के सामने, मैंने पूछा भाई तू अकेला आदमी है और तू अकेला ही आदमी रहता है यहाँ पे, और तेरा जो काम है वो काम तो लोगों को भड़काने का है, तू सिर्फ ब्राह्मण के खिलाफ भड़काता है और चंदा लेता है, दो, दो के अलावा तीसरा तेरा काम नहीं है। कभी कहता है कि हम अगले पाँच साल में क्रांति कर देंगे, पहले कहता है दो हज़ार पाँच में कर देंगे, फिर कहता है दो हज़ार नौ में कर देंगे, फिर दो हज़ार चौदह में। पंचवर्षीय योजना खिसक जाती है तेरी हर बार। भाई तू करता क्या है क्या नहीं करता है कुछ तो बता। क्या बोले क्या नहीं बोले, हम समझ गए कि ये आदमी बेकार है तो हम तो छोड़ छाड़ के चले आए, पर जिन्होंने नहीं छोड़ा उन्होंने बाद में छोड़ दिया। पर नए नए लोग आते रहते हैं, उनको कोई बताने वाला नहीं है कि क्या है क्या नहीं, क्योंकि प्रश्न पूछते नहीं और भीड़ देख के लगता है कि बहुत बढ़िया चल रहा है। ये सारे संगठनों का काम है, पर संगठनों से हमारी लड़ाई नहीं है कोई। लड़ाई इसलिए नहीं है क्योंकि वो भी समण है। हमारा काम समझाने का है। कई बार अगर प्यार से नहीं समझते तो थोड़ा सा गुस्से में आके समझा देते हैं, पर अपने ही समझ है, क्योंकि जब तक सारे इकट्ठे नहीं होंगे बचेंगे नहीं। वो भी नहीं बचा सकते और कोई नहीं बचा सकता जब तक सारे नहीं इकट्ठे होंगे। इसलिए लड़ाई वड़ाई सब भूल जानी चाहिए, सबको इकट्ठा हो जाना चाहिए और जितनी जल्दी इकट्ठे होंगे उतनी जल्दी बच जाएंगे। जैसा सब कहते हैं कि इकट्ठे होंगे तो बचेंगे, वैसा ही सारे लोग जानते भी हैं। तो इकट्ठा होने में अगर किसी का पर्सनल अहम वहम आ रहा है तो उसको छोड़ देना चाहिए। इकट्ठा होने के लिए अगर किसी को नेतागिरी बीच में आ रही है तो छोड़ देनी चाहिए, क्योंकि अगर इकट्ठे नहीं होगे तो मर जाओगे। और मरे हुए आदमी का क्या अहम और क्या वहम। जब मिट्टी में मिली गया, जब लकड़ियों में जली गया, जब गंगा के अंदर बह ही गया, जब उसको जानवर खाई गए, फिर कैसा लाश का कौन सा अहम होता है, कौन सा वहम होता है। लाश को उल्टा पटक दो या लाश को सीधा पटक दो, मरे हुए आदमी का कोई अहम वहम नहीं होता, ये जिंदे जिंदे का ही होता है। इसलिए अभी त्याग दोगे उसको तो आसानी रहेगी मरने में भी, अभी त्याग दोगे तो बच्चे आंखों के सामने बच जाएंगे, और अहम वहम नहीं, नहीं, नहीं त्याग त्यागोगे तो मौत दरवाजे पर खड़ी हुई है। किसी को समझ में आती हो या ना आती हो, पर मौत दरवाजे पे आ गई है, घंटी बजा रही है और घंटी टनाटन बज रही है और सुनाई नहीं, नहीं दे रही, दे रही है, तो बाद में मत कहिएगा कि बताया नहीं या सुना नहीं या कहा नहीं, क्योंकि जब मौत आती है तो उठकर कपड़े पहनने का भी मौका नहीं देती है। जैसी पोजीशन में होता है वैसी दवा लेती है। ठीक वैसा ही होगा कि जिस दिन मौत आएगी और बिल्कुल करीब आ गई है तो आप इकट्ठे भी नहीं हो सकते, आप बात भी नहीं कर सकते, आपका अहम वहम बेकार है, आपके पीछे डंडे पड़ेंगे, आपका अहम वहम सब धरा रह जाएगा, कोई बचाने नहीं आएगा, कोई कहने नहीं आएगा, और ये स्थिति आने वाली है। इसलिए इससे पहले कि आपका अहम वहम आपको ख़त्म कर दे, आपको इकट्ठा हो जाना चाहिए, हम सबको इकट्ठा होने हो जाना चाहिए। इसी इकट्ठे होने के लिए चौदह अप्रैल को एक कार्यक्रम समण संघ ने लगाया है, वी द पीपल के नाम से, क्योंकि समण संघ का नाम जाता नहीं कहीं तो वी द पीपल के नाम से है। क्या कार्यक्रम है? जितने भी संगठन हैं उन संगठनों को सबको बुलाना है, उन संगठनों को सबको कहना है कि आइए, अगर आपका कोई प्रश्न है तो पूछिए, आपके पास अगर समण संघ से बेहतर कोई योजना है तो बताइए, कोई अहम वहम है तो उसके बारे में बात बात करते हैं, कोई शर्त है तो वो बताइए, कोई समस्या है तो वो बताइए, और अगर आप नहीं आना चाहते तो वो भी बताइए क्यों नहीं आना चाहते। तो चौदह अगस्त को आपने नागपुर के नागलोक में पहुंचना है। बुद्धिजीवी जो सच में बुद्धिजीवी हैं, जो लगे हुए हैं दिन रात, चाहे उनके पास डिग्री हो ना हो डॉक्टरेट की, पर बुद्धिजीवी जो लगे हुए हैं, सामाजिक लोग, संगठन वाले लोग, संस्था वाले लोग, ऐसे जितने भी लोग हैं उन सबको इन्विटेशन है। हो सकता है कि किसी के पास नाम से इन्विटेशन ना जाए। क्यों ना जाए? क्योंकि मौत का इन्विटेशन नाम से नहीं जाया करता। जब मौत आती है तो चुपचाप सब आ जाते हैं, सारे लोग इकट्ठे हो जाते हैं क्योंकि मौत आई हुई है। जब किसी की मौत में जाते हैं तो कहीं कार्ड नहीं छपते कि हमारे यहाँ ये मर गया है तो आप आइए अर्थी उठानी है। तो यहाँ भी यही मान के चलें कि सिलसिला बिल्कुल मौत तक पहुँच गया है, अर्थी उठने वाली है, इसमें इन्विटेशन का इंतजार नहीं करता है। तो लोग आएँ, कुछ फ़ोन नंबर दिए गए हैं और जितने भी हमारे समण संघी हैं वो सभी अपने अपने आसपास जितनी संस्था हैं उनको लेटर दें, उनको कहें कि चौदह तारीख को आपने पहुंचना है। लेटर जारी हो गया है, लेटर के अंदर अपना फ़ोन नंबर, अपना नाम जोड़ सकते हैं और उनको लेटर दें और यहाँ बता दें, यहाँ जो नेटवर्किंग कमेटी है या मैनेजमेंट कमेटी है उनके जो पट्टाके हैं या यहाँ यहाँ बता दें कि हमने इतने लोगों को इनवाइट किया है और कोशिश करें कि वो आएँ। चौदह तारीख को वहाँ बात होगी, ज़्यादा से ज़्यादा लोग आएंगे तो ज़्यादा बात होगी, अच्छी बात होगी, कोई ना कोई परिणाम अच्छा निकल के आएगा। क्योंकि समण संघ जो बात कह रहा है उससे चारों तरफ एक बहुत अच्छा मैसेज जा रहा है। अच्छा मैसेज इसलिए है क्योंकि ऐसे संगठन जो अकेले अकेले चला करते थे वो भी अब कहते हैं कि आओ इकट्ठे हो जाएं, आओ इकट्ठे हो जाओ, तो कम से कम आओ इकट्ठे हो जाओ की आवाज़ तो आ रही है। और हम कहते हैं कि आओ एक हो जाएं, यानी विलय हो जाएं, ये भी मान लेंगे, कोई बात नहीं, अभी एक स्टेप आए दूसरा स्टेप भी मान लेंगे, पर ज़्यादा लेट हो गए तो फिर मानने लायक बचेंगे नहीं। ये पूरा पूरा concept है जिससे हम इकट्ठे होंगे, बचेंगे भी और बचाएंगे भी। आज के बाद से, यानी आज से concept के तुरंत बाद 10 मिनट 15 मिनट का एक टाइम हमेशा के लिए लगेगा कि हमारी प्रोग्रेस क्या है और हम कर क्या रहे हैं। जितने भी हमारे समर संगी हैं उन्होंने जो भी काम किया है उस दिन में, जो काम बताए जा रहे हैं, क्योंकि काम बहुत सारे फैल गए हैं, वो यहाँ बताएं, चाहे आधा घंटा लगे या एक घंटा लगे, concept के तुरंत बाद वो बताएंगे यहाँ कि कितना काम कितना नहीं, वो लिखवाएंगे। कारण क्या है कि हमारी मीटिंग्स बहुत हो रही हैं, अलग से अगर हम मीटिंग लगाते हैं तो सारे लोग बिजी रहते हैं, रोजी रोटी वाले लोग हैं, तो संडे के अलावा या रात के अलावा टाइम नहीं मिलता, संडे को भी उनका भी अपना टाइम चाहिए। तो काम की प्रोग्रेस रिपोर्ट बनाने के लिए अलग से मीटिंग लगवाते हैं तो उसमें कई कई घंटे चले जाते हैं, प्रोग्रेस रिपोर्ट नहीं आ पाती। इसलिए concept के तुरंत बाद पहले प्रोग्रेस रिपोर्ट बताएंगे सब अपनी अपनी, उसके बाद फिर आगे सवाल जवाब करेंगे। तो पहला काम क्या है हमारा, डायरेक्टरी का चल रहा है।
डायरेक्टरी में सब देखें कि क्या क्या आपने प्रोग्रेस की है और वो बताएं। डायरेक्टरी में क्या करना है, डायरेक्टरी के अंदर जो व्यक्ति को आप समझा चुके हैं कि वो समण है, जो व्यक्ति ये मान चुका है कि वो समण है, उसके पूरे परिवार के, चाहे परिवार में एक महीने का बच्चा है, चाहे एक साल का बच्चा है, चाहे उसका नब्बे साल का बूढ़ा पिता है, उसके, उसने जिन जिन लोगों को समझाया है, चाहे वो मैटरनल है चाहे पैटर्नल है, चाहे वो नानको में से हैं चाहे वो दादकों में से हैं, चाहे वो दोस्त हैं चाहे रिश्तेदार हैं, उन सभी के नाम छोटे बच्चे से लेके बड़े तक, और किसी भी शहर में हो सकते हैं जहाँ भी उनके रिश्तेदार हैं, अगर वो समण हैं और ये मान गए कि वो समण हैं, उन सबके नाम आपने भेजने हैं। कैसे भेजने हैं? जैसे टेलीफोन की पुरानी डायरेक्टरी में होते थे, पहले आपका नाम अंग्रेजी में, उसके बाद फिर आपका पता एक लाइन में, और उसके बाद आपका फ़ोन नंबर अगर देना चाहते हैं तो, फ़ोन नंबर नहीं देना चाहते तो छोड़ सकते हैं। ये डायरेक्टरी में नाम छपेंगे और ये छपने शुरू हो गए हैं। तो आपके तीस नाम, पचास नाम, साठ नाम, सत्तर नाम, सौ नाम, दो सौ, तीन सौ भी नाम हो सकते हैं, क्योंकि परिवार अगर दस परिवार भी आपने जोड़े और दस परिवार को आपने समण डिक्लेयर कर दिया तो दस परिवार में अगर चार चार भी हुए तो चालीस नाम बड़े मज़े से हो जाते हैं। तो वो नाम आपने भेजने, क्योंकि ये जुलाई के लास्ट तक हमारी जो पहली डायरेक्टरी है वो छप जाएगी और डायरेक्टरी का फ़ायदा बहुत बड़ा होने वाला है। डायरेक्टरी का फ़ायदा ये होगा कि पूरे देश में आप कहीं भी जाएंगे, डायरेक्टरी आपके पास होगी, तो आपको अपने समण का एड्रेस, नाम, पता, फ़ोन नंबर होगा, उससे आपको मदद मिलेगी। पहला काम तो ये चल रहा है, तो उसकी रिपोर्ट करनी है आपने डेली। और यही बताना है सिर्फ यहाँ कि मैंने अपनी लिस्ट भेज दी है, मेरे चालीस हो गए, मेरे पचास हो गए, मेरे साठ हो गए, लिस्ट आप भेज दो। दूसरा काम हमारा चल रहा है समण सर्विस सेंटर का, यानी समण सेवा केंद्र का। तो दिल्ली के अंदर जो कल मीटिंग हुई थी उसमें दस समण सेवा केंद्र खुले हैं, उनकी लिस्ट पहुंच गई है। तो आप समण सेवा केंद्र खोलें अपने यहाँ और उसकी लिस्ट पहुंचाएं। समण सेवा केंद्र में क्या क्या होना है, समण सेवा केंद्र में कोई पैसा खर्च नहीं होगा, सिर्फ एक आपने फ्लैक्स लगाना है। फ्लैक्स का डिजाइन आपको यहाँ से मिल जाएगा। समण सेवा केंद्र में कौन कौन सी सेवाएं आप दे सकते हो, कौन कौन सी सर्विसेज हैं। पहली सर्विस तो है कि आप समण ग्रंथ रखेंगे, समण का जो मटेरियल है वो रखेंगे, वो ऑन पेमेंट जाएगा। दूसरा ये है कि अगर आपके यहाँ कोई टीचर है, पढ़ा सकता है, या कोई पड़ोस में टीचर है, वो नॉमिनल फीस लेके या फ्री में वहाँ बच्चों को पढ़ा सकता है, तो एजुकेशन सर्विस हो गई। तीसरी सर्विस ये है कि अगर मान लो किसी को सरकारी विभागों में कोई काम है और वहाँ कोई हमारे एक्सपर्ट लोग बैठेंगे तो वो बता सकते हैं कैसे फार्म भरना है, कैसे नहीं भरना है, क्या दिक्कत है, क्या नहीं है। पुलिस वाला कोई अगर है तो वहाँ पुलिस वाले बैठेंगे, वो बताएंगे कि आपको एफ आई आर कैसे होती है, थाने में क्या है। कोई वकील बैठेंगे तो वो बताएंगे, आपको वहाँ मदद मिलेगी। वहाँ आप कोई सिलाई कढ़ाई का काम सिखा सकती हैं महिलाओं के अंदर, या वहाँ कोई डॉक्टर हैं वो बैठेंगे घंटे दो घंटे नॉमिनल फीस फीस लेंगे और वो वहाँ उनको दवाई देंगे, चाहे होम्योपैथिक के चाहे आयुर्वेदिक के हैं, तो घंटे दो घंटे टाइम से, चाहे हफ्ते में एक दिन या दो बार वो वहाँ बैठेंगे, अपने लोगों की हेल्थ का हिसाब किताब वहाँ देखेंगे, उनकी मदद करेंगे।
इसके अलावा कोई व्यक्ति बाहर से आ रहा जा रहा है तो उसकी मदद करेंगे, कौन व्यक्ति कहाँ से आ रहा है क्या नहीं। शादी ब्याह का कोई नाम पता है, मेट्रोपॉलिटन है तो शादी ब्याह का नाम पता वहाँ लिखेंगे। ऐसी बहुत सारी सर्विसेज हैं जो आप वहाँ दे सकते हैं। और वहाँ अपना कोई सामान भी अगर चाहें तो बेच सकते हैं, जैसे हल्दी, शुद्ध हल्दी आपने पीस के बेच दी, या शुद्ध धनिया आपने पीस के बेचा, या शुद्ध हर जो लाल लाल मिर्च है वो छोटे छोटे पैकेट बना के उसमें आप कमाई भी कर सकते हैं, नो प्रॉफिट नो लॉस पे, या थोड़े बहुत कमाई भी कर सकते हैं। और भी इसके अलावा बहुत सारी चीज़ें निकल के आ सकती हैं। तो आपने वहाँ एजुकेशनल जो समर सर्विस सेंटर है वो खोलने हैं, और ये अपने अपने यहाँ सब आपने खोलने हैं। कोशिश ये की जाए कि सभी, और उसके लिए कोई किराए का कमरा नहीं लेना है, अपने घर के अंदर ही आप अगर दो घंटे सेवा दे सकते हैं तो बोर्ड पर लिख दें कि मैं संडे को सुबह दस बजे से लेकर बारह तक सेवा दे सकता हूँ, तो उसी उसी समय लोग आएंगे। आप अगर सेवा दे सकते हैं तीन दिन की तो तीन दिन का टाइम लिख दें, उसी समय आएंगे। और जितना टाइम आप बताएंगे उतना ही किताब में छप कर जाएगा, जो सोलह जो छोटा हमारा श्रवण ग्रंथ आ रहा है उसके अंदर। फिर हमारा एक काम स्टार्ट हो गया है चौदह तारीख के इन्विटेशन के लिए, यानी चौदह अगस्त को जो हम इन्विटेशन दे रहे हैं वो जगह जगह, जैसे दिल्ली के लोगों ने कल साठ सत्तर इन्विटेशन के लिए फार्म ले लिए, तो वो पीडीएफ आपको मिल जाएगा। आप पीडीएफ से फोटोकॉपी निकालें, अपना फ़ोन नंबर डालें, जिस व्यक्ति को दे रहे हैं उसका नाम डालें और यहाँ लिखवा दें कि मैं फ़लाने आदमी को इन्विटेशन दे रहा हूँ, और उसका फ़ोटो खींच के इन्विटेशन देते हुए ग्रुप में डाल दें। एक इन्विटेशन का काम चल रहा है जो चौदह अगस्त तक चलेगा। बुक राइटिंग का काम चल रहा है। यहाँ हमारे तीन जो राइटर हैं वो बुक लिखने का काम शुरू किया है। जो लोग और भी लिख सकते हैं समण संघ के बारे में, समण के बारे में, जो टेन गोल्डन रूल है उनके बारे में, या कोई अपना एक्सपीरियंस या कोई इतिहास या हमारे कोई किसी महापुरुष के बारे में, या बच्चों की किताब के बारे में, या बच्चों के सब्जेक्ट के बारे में, या कोई ऐसा टॉपिक है जो घरेलू टॉपिक है, कोई भी किताब अगर लिख सकते हैं और आपको लगता है कि वो किताब अच्छी है और समण संघ में वो पास हो जाती है तो उसको किताब को लिखें, वो छपेगी। एक हमें जुड़ने जोड़ने का काम यहाँ बताना है डेली कि कितने लोग जुड़े और कितने लोग हमारे ने नहीं जुड़े, जुड़ने में क्या समस्या आई उस पर हम चर्चा करेंगे। फिर यहाँ जो तीन सौ पचास रुपये का हमारा फरवरी के कार्यक्रम के लिए जो खर्च की बात हुई थी वो खर्चा जमा होना शुरू हो गया है। दिल्ली के अंदर कल तेरह लोगों ने अपना खर्चा जमा कर दिया जो मीटिंग हुई थी, और वो शुरू हो गया दिल्ली के अंदर। तो अपने अपने स्टेटों में तीन सौ पचास, तीन सौ पचास रुपये इकट्ठे करने शुरू करें और नेटवर्किंग कमेटी से और मैनेजमेंट कमेटी से बात कर लें कि कौन कलेक्ट करेगा कैसे नहीं करेगा, पर अभी से इकट्ठे करने शुरू करें जिससे कि बाद में अफरा तफरी ना मचे और जल्दी काम सही हो जाए। एक हमारा संडे संगति है, संडे संगति किस किस ने लगाई, किसने किसने नहीं लगाई, शाखा और साखी वो बताएं यहाँ, वो अपने फ़ोटो भेजें, वीडियो भेजें। जो हमारा अखबार है डेल्टा प्लस है उसमें अपनी तस्वीर भेजें, अपनी रिपोर्ट भेजें, तो वो अखबार में छपती है तो उससे रिकॉर्ड बनता है कितने कितने शहरों में हुई, उसकी रिपोर्ट बनानी सीखें, उसकी रिपोर्ट भेजें, तो उसकी यहाँ रिपोर्टिंग होगी। एक यहाँ वीडियो मेकिंग, किस किस ने वीडियो मेकिंग सीखी, कौन कौन वीडियो बना रहा है, कौन कौन अपनी वीडियो डाल रहा है, वो यहाँ प्रोग्रेस रिपोर्ट में बताएं, पोस्ट बनाने का बताएं, और concept के अंदर किसने रीडिंग करी है, किसने राइटिंग करी है, कौन स्पीकिंग कर रहा है, कौन रिसर्च कर रहा है, वो बताएं।
और मीटिंग का शेड्यूल, यानी कि जितने भी साथी हमारे यहाँ हैं वो प्रोग्रेस रिपोर्ट में बताएं कि उन्होंने मीटिंग कहाँ लगाई, कैसे लगाई और फ्यूचर में आने वाली कौन-कौन सी मीटिंग कहाँ कहाँ लगा रहे हैं, उसका जिक्र करें और उसको बताएं सबको कि उनकी मीटिंग कहाँ की कहाँ फिक्स हुई है और क्या प्रोग्रेस चल रहा है मीटिंग के अंदर। कोई परेशानी आ रही है तो वो भी बताएं, जो प्रोग्रेस है वो भी बताएं। इसके अलावा जो हमारा जो समण का पूरा पूरा सिस्टम है, जो ग्रंथ का है, वो ग्रंथ का वाचन कौन कर रहा है, क्योंकि जो समण ग्रंथ है उसको पढ़ पढ़ के सुनाना है, उसको लोगों को बताना है, उसकी वीडियो बनानी है, उसको लिखना है, उसके ऊपर किताबें लिखनी है, उसके ऊपर कविता बनानी है, ये सारे काम करने हैं। तो जिसने जिसने किए वो बताएं। इसके अलावा बहुत सारे काम और हैं, डांस के हैं, नाटक के हैं, संगति के हैं, वॉल राइटिंग है, पेपर हैं, जो, जो भी जो व्यक्ति काम करता है प्रचार प्रसार का, वो सारे के सारे लोग बताएं और यहाँ प्रोग्रेस रिपोर्ट में बताएं। तो कल से जैसे ही concept खत्म होगा, मेन concept हो जाएगा, बिना ब्रेक के हर एक व्यक्ति अपनी अपनी प्रोग्रेस रिपोर्ट देगा इन पॉइंट्स के ऊपर। और भी पॉइंट्स हो सकते हैं जो वो सोच सकते हैं, बता, बता सकते हैं। और सारी प्रोग्रेस रिपोर्ट आने के बाद में फिर क्वेश्चन आंसर लिए जाएंगे। मेरी किसी बात से अगर किसी को कोई तकलीफ़ हुई हो, कोई परेशानी हुई हो, कोई बुरी लगी हो, तो मैं संघ से माफ़ी मांगता हूँ। संघ मुझे माफ़ करे, संघ मुझे माफ़ करे, संघ मुझे माफ़ करे। संघं नमामि, संघं नमामि, संघं नमामि। आप सभी से ये निवेदन है कि अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है या बाकी वीडियो अच्छी लगी हैं और आपको लगता है कि धम्म की वीडियो किसी को और मिलनी चाहिए या किसी को गिफ्ट में भेजनी चाहिए या किसी भाषा में कन्वर्ट करके आगे बढ़ानी चाहिए या प्रिंट में किताब में छापनी चाहिए या इसकी जो ऑडियो है उसे निकाल के भेजना चाहिए या इसका किसी पार्ट को इस्तेमाल करना चाहिए, तो आपको लिबर्टी है, आपको छूट है। ये सभी कॉपीराइट फ्री हैं। आप अपने फेसबुक पे, अपने पेज पे, अपने ट्विटर पे या अपने हैंडल पे या लिंक को कहीं भी शेयर कर सकते हैं, कहीं भी चला सकते हैं। आप यूट्यूब पे भी चला सकते हैं, अपने नाम से चला सकते हैं। इसके लिए इजाज़त लेने की या परमिशन ले लेने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। आप इसको अपना मान के चलाएं, क्योंकि धम्म सबका है। हम जो बताते हैं वो भगवान बुद्ध का है या महापुरुषों का है, उन्हीं की बात को सरल भाषा में बताते हैं। हमारा सिर्फ इतना राइट है इस पर कि हम इसको लोड कर देते हैं, बाकी सारी ये पूंजी आपकी है। धन्यवाद।
Dhammam saranam gacchami. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
साधु साधु साधु।